Hello guys, this is Mohit Ahirwar और आज का अपना टॉपिक है oxytocin. Oxytocin hormone बहुत इंपॉर्टेंट हार्मोन है, मेनली फीमेल्स में। जब अपन का कोई भी बर्थ हो रहा है या फिर milk ejection reflex है या अपने मोस्ट कॉमन क्वेश्चन सुने होंगे जो यूनिवर्सिटी एग्जाम में आते हैं, तो अपन देखने वाले हैं oxytocin क्या होता है, ठीक है। सोर्स ऑफ सिक्रीशन सबसे पहले देखते हैं। देखिए पोस्टीरियर पिट्यूटरी से सिक्रीट होने वाले हार्मोन दो हैं, oxytocin और अपन का एडीएच है, ठीक है, वैसोप्रेसिन भी उसको बोलते हैं। तो इन दो हार्मोन्स के बारे में अपन पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले देखेंगे अपन oxytocin. तो देखिए यहाँ पर पोस्टीरियर जो अपन का हाइपोथैलेमस होता है, पोस्टीरियर पार्ट होता है उसका, नहीं सॉरी पोस्टीरियर पिट्यूटरी होता है, वहाँ पे हार्मोन कहाँ से आते हैं? हाइपोथैलेमस के पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस, पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस और सुप्रा ऑप्टिक न्यूक्लियस। सुप्रा ऑप्टिक और पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस से अपन के हार्मोन्स आते हैं कहाँ पे? पोस्टीरियर पिट्यूटरी में। और फिर पोस्टीरियर पिट्यूटरी से क्या होते हैं, वो रिलीज हो जाते हैं ब्लड में। कहाँ पे? ब्लड में। तो इस तरह की प्रोसेस रहती है। तो देखिए oxytocin भी क्या पोस्टीरियर पिट्यूटरी में पहुंचता है और एडीएच भी पोस्टीरियर पिट्यूटरी में पहुंचता है, लेकिन बनते कहाँ पे? पैरावेंट्रिकुलर और सुप्राऑप्टिक न्यूक्लियस ऑफ हाइपोथैलेमस, ठीक है। तो अपन देखते हैं source of secretion. Secreted mainly by para paraventricular nucleus of hypothalamus. Transport from hypothalamus to posterior pituitary by hypothalamo hypophyseal axis. Hypothalamo hypophyseal axis, ये अपन हाइपोथैलेमस से हाइपोथैलेमस से पिट्यूटरी ग्लैंड तक लाने के लिए जो एक्सेस वो यूज होता है उसको क्या बोल देते हैं अपन लोग? हाइपोथैलेमो हाइपोफाइजियल एक्सिस, ठीक है। ये इस तरह का एक्सिस, तो ये थोड़े एक्सोन टाइप के होते हैं, एक्सोन के थ्रू ही आता है ये। इसको बोलते हैं हाइपोथैलेमस से हाइपोफाइजियल। हाइपोफाइजियल क्या होती है? पिट्यूटरी और ट्रैक्ट, उनके बीच में वो ट्रैक्ट होता है, ठीक है। Suitable stimuli cause release of oxytocin. अगर एक निश्चित स्टिमुलाई पहुंच जाता है जब, तो क्या होता है, फिर oxytocin ब्लड में रिलीज हो जाता है, ठीक है। सुइटेबल केमिस्ट्री देखें तो polypeptide having nine amino acid, तो इसके जो अपन का oxytocin होता है उसके पास कितने नौ अमाइनो एसिड होते हैं, और अपन के ग्रोथ हार्मोन कितने थे? वन नाइन्टी वन, ठीक है। एक्शन ऑन फीमेल्स, तो फीमेल्स में क्या क्या एक्शंस होते हैं? अब फीमेल्स में कई जगह काम करता है ये, एक तो ब्रेस्ट पे काम करता है और दूसरा यूटरस पे काम करता है। यूटरस में भी अपन दो तरह से देखेंगे, pregnant यूटरस और नॉन pregnant यूटरस, और उसके बाद सबसे एंड में देखेंगे अपन मेल में, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं अपन action on females. In females oxytocin act on mammary glands and uterus. तो मेमोरी ग्लैंड्स पे किस तरह से काम करता है? Oxytocin cause ejection of milk from mammary gland. Oxytocin की वजह से क्या होता है? एजेक्शन होता है क्या मिल्क का फ्रॉम मेमोरी ग्लैंड से। Duct of mammary gland are lined by myoepithelial cells. तो ये मान लीजिए ये यहाँ की एल्वियोलाई हो गई, ये क्या हो गई अपन की एल्वियोलाई, ये हो गई अपन की डक्ट। अब इस डक्ट में ये पाई जा रही है अपन की मायोएपिथेलियल सेल्स, मायोएपिथेलियल सेल्स। अब इन पे जब हार्मोन काम करता है तो ये क्या करेंगे, ये कॉन्ट्रैक्शन करवाएंगे। इससे क्या होगा, ब्लड का फ्लो बहुत तेज़ी से हो जाएगा और निपल तक पहुंच जाएगा। Oxytocin cause contraction of these cells, flow of milk from alveoli to duct system and nipple. इसकी वजह से क्या होगा, अपन देखने वाले हैं milk ejection reflex, ठीक है। सबसे पहले अपन ब्रेस्ट पे देख लेंगे क्या क्या फंक्शन होते हैं oxytocin के, फिर अपन देखेंगे यूटरस पे। milk ejection reflex ये एक न्यूरो एंडोक्राइन reflex है। न्यूरो मतलब इसमें ब्रेन भी इन्वॉल्व होगा, एंडोक्राइन मतलब इसमें हार्मोन्स या ग्लैंड्स भी इन्वॉल्व होंगे, ठीक है, और reflex तो ये मतलब एक तरह का reflex है। सेंसेशन पहले कहाँ पे जाएगा, अपन के ब्रेन में जाएगा, और फिर उसके बाद कहाँ पे वापस से ग्लैंड्स पे आएगा और ग्लैंड से हार्मोन का सिक्रीशन होगा, ठीक है। Touch receptors present on mammary glands, तो टच रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं मेमोरी ग्लैंड्स पे, मेनली अराउंड निपल्स के अराउंड। तो ये एक ब्रेस्ट निपल्स, यहाँ के आसपास कुछ टच रिसेप्टर होंगे होंगे ये टच रिसेप्टर्स, ठीक है। अब एक इन्फेंट है वो सकल करेगा मदर निपल को, तो टच रिसेप्टर क्या हो जाएंगे, स्टिमुलेट हो जाएंगे, ये स्टिमुलेट हो जाएंगे रिसेप्टर्स, ठीक है। इससे क्या होगा, impulse carried carried by afferent nerve, afferent nerve के थ्रू कहाँ पे पहुंचेगा, पैरावेंट्रिकुलर और सुप्राऑप्टिक न्यूक्लियस ऑफ हाइपोथैलेमस। तो ये इन्वॉल्व हो गया कौन, अपन का ब्रेन, ठीक है, पैरावेंट्रिकुलर और सुप्राऑप्टिक न्यूक्लियस। इससे क्या होगा, send impulse to posterior pituitary gland, तो ये हो गई अपन की ग्लैंड इन्वॉल्व, तो न्यूरो एंडोक्राइन। पोस्टीरियर पिट्यूटरी पे पहुंचा, release of oxytocin in blood, तो फिर क्या होगा, हार्मोन का रिलीज हो गया अपन का कहाँ पे, ब्लड में। Reach mammary gland cause contraction of myoepithelial, myoepithelial cells का कॉन्ट्रैक्शन होगा, तो अपन को पता है मायोएपिथेलियल सेल्स क्या करेंगे, एल्वियोलाई से पूरा का पूरा जो अपन का मिल्क रहेगा उसको कहाँ तक लाने की कोशिश करेंगे, निपल तक, ठीक है। Results in ejection of milk from mammary glands. Oxytocin release by positive feedback mechanism, और यहाँ पे जो oxytocin रिलीज हो रहा है वो किसके थ्रू हो रहा है, पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म के थ्रू रिलीज हो रहा है, ठीक है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये बेबी सकल कर रहा है, उसकी वजह से क्या है, एफरेंट नर्व के थ्रू सेंसेशन जा रहा है कहाँ पे, सुप्राऑप्टिक न्यूक्लियस और पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियस ऑफ हाइपोथैलेमस, ठीक है। फिर इससे कहाँ पे आ रहा है अपन का, ये posterior pituitary gland, posterior pituitary gland से अपन का oxytocin का रिलीज हुआ, oxytocin की वजह से कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मायोएपिथेलियल सेल्स, और फिर क्या हो जाएगा, मिल्क का इजेक्शन हो जाता है, ठीक है। अब अपन देखते हैं action on action on uterus. तो यूटरस पर क्या इफेक्ट होता है, सबसे पहले देखेंगे pregnant वुमेन्स में, pregnant में क्या होता है। On pregnant uterus, oxytocin cause contraction of uterus and help in expulsion of fetus. तो फीटस के एक्सपल्जन में मेनली इन्वॉल्व होता है कब, प्रेगनेंसी के टाइम, ठीक है। During later stage of pregnancy number of receptors for oxytocin increase in wall of uterus. तो ये यूटरस की वॉल है, यहाँ पे क्या होते हैं, बहुत सारे रिसेप्टर्स इंक्रीज होता होते जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे एपिथेलियल जो अपन के अंदर रहेगी, एंडो जो इसके अंदर जो एंडोथेलियम रहेगी वो क्या करेगी, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ होता जाएगा, ठीक है।
ये रिसेप्टर्स इंक्रीज हो गए। अब वो क्या हो गई, सेंसिटाइज हो गई है बहुत ज़्यादा oxytocin के लिए, तो uterus become more sensitive to oxytocin. Movement of foetus, जैसे ही मूवमेंट होगा फीटस का, मान लीजिए ये फीटस है तो इसका जैसे ही मूवमेंट होगा तो यहाँ पे टच होगा, अब यहाँ पे टच होगा तो ये यहाँ पे क्या सेंसेशन जाएगा, तो सेंसेशन कहाँ पे जाएगा अपन का, हाइपोथैलेमस पे। रिसेप्टर ऑफ सर्विक्स स्टिमुलेटेड, तो ये सर्विक्स है, इस वाले रिसेप्टर भी स्टिमुलेटेड हो जाएंगे क्योंकि ये अंदर की तरफ इस तरह से एंट्री ले रहा है सर्विक्स से, क्योंकि इसको निकलना है, ठीक है। Large number of impulse in hypothalamus, तो इम्पल्स हाइपोथैलेमस में बहुत ज़्यादा इम्पल्स जाने लगेंगे क्योंकि इसका एक्सपेंजल होना शुरू हो गया, ये वेजाइना, ये सर्विक्स। तो अब यहाँ सर्विक्स से जैसे एंट्री करेगा तो यहाँ के जो रिसेप्टर हैं वो स्टिमुलेटेड होकर कहाँ पे भेज देंगे इम्पल्स, हाइपोथैलेमस में। इसकी वजह से क्या होगा, सिक्रीशन ऑफ क्या हो जाएगा, सिक्रीशन ऑफ oxytocin, oxytocin का सिक्रीशन होने लगता है। Enhance labour by contraction of uterus, इसकी वजह से क्या कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगा यूटरस का और लेबर होने लगेगा। Throughout the labour large quantity oxytocin release by positive feedback mechanism, तो यहाँ पे भी पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म के कारण ही oxytocin का रिलीज होता है। नॉन pregnant में देखें तो नॉन pregnant में क्या होता है, facilitate transport of sperm through female genital tract up to fallopian tube. तो यहाँ पे क्या होती है अपन की, ये हो जाएगी अपन की फैलोपियन ट्यूब, तो यहाँ से कॉन्ट्रैक्शन कराता है तो ये स्पर्म क्या होते हैं, फैलोपियन ट्यूब तक पहुँच पाते हैं। तो ये भी oxytocin कहाँ पे करा, काय में कराता है, नॉन pregnant में कराता है, ठीक है।